जेहिन सातियों आप सभी के हमारे चैनल इसमार टेज़ोटेक में स्वागत हैं तो किसान सातियों आज हम आपको बताएंगे एग्रोमीन मैक्स के बारे में तो सातियों जैसा कि अभी कफ़ी किसानों के जीरे में समसी आ रही हैं लाल, पीला, काड़ा पढ़ने की तो साथ इसके लिए एग्रमे जो एक मल्टी माइ्क्रनीट्रेंट फर्ट्री लाइजर आता है चो ने cuando है तो इसको भी ULE में ले सकते हैं जो एग्रमें विभिनतर करें जैसे एग्रुमें सोईल हो गया एग्रुमें लिक्विड हो गया एग रूमीन मैक्स हो गया और साधा एग रूमीन है एग रूमीन गॉल्ड है तो सातियों इसका यूज अपन जीरे के अंदर इस्प्रे में भी कर सकते हैं और पिलाई के अंदर भी कर सकते हैं जैसे दो स्री बार पिलाई हो या तेस्री बार पिलाई हो उसके अंदर तो अंदर जिंक हैं और अलगलग पॉषकतत्त। हैं जैसे जेशनक हो गया आईरन हो गया मेंनिसीयम हो गया कोपर हो गया मॉलीब्लेन हो ऊगया बोरॉन हो घुण तुम यह कंटन्ट हैं जो भी लाल से आंदर दो ग्राम के हिसाब से जिस टाइम भी है फ्लोरिंग के अंदर हो यह लिफ लीफ से समद्धित भी कोई समस्याह рокता दे सकते हैं और फ्लोरिंग जब फूल बननने की आखो ताउ तर भी दे सकते हैं और इसके लावाद जब भी फ्रूट हैं जिसके अंदर फ्रूट फलों के अंदर देते हैं तो इसको देने से फलों की साइज भी बढ़ती है और इसके अंदर पोटेशियम और ये सुक्सम पासकते तो पाय जाते हैं जिससे फूल खीरने की समस्य भी कम होती हैं बोरोन भी पाया जाता है तो इससे पदे की अलगलग फुटान पतियां विबिन तरह के गयों के अंदर भी कल्ले अलगलग बड़वार में काफी उपयोगी हो सकता है तो आप भी एग्रुमीन मैक्स को जरूर जीरे के अंदर भी 30 बार पिलाई में दे सकते हैं इस के अलवा अनेक सारे फ्रूट हैं विबिन फलों के अंदर सब्जियों में सभी में काम में ले सकते हैं तो यह एक मल्ट्री माइक्रो न्यूट्रेंट के तोर पे एरिज का एग्रुमीन मैक्स बहुत ही उपयोगी फर्टिलाइजर के तोर पे काम लिया जाता है थैंक्यू यह अवर वाचि अजिया जाता है